हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते कुछ सालों से NATO के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये एक फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन है या बहुत हद तक ये एक इनइफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन हो चुका है। ऐसा ही कुछ कहा जाता है यूनाइटेड नेशंस के बारे में भी। लेकिन यूनाइटेड नेशंस का बनाने के पीछे का ऑब्जेक्टिव और NATO को बनाने के पीछे का ऑब्जेक्टिव दोनों कंप्लीट तरीके से एक दूसरे के खिलाफ। यूनाइटेड नेशंस को बनाया गया था 1945 में और NATO को बनाया गया था 1949 में, जहां पे यूनाइटेड नेशन का जो ऑब्जेक्टिव था वो इसलिए बनाया गया था ताकि दुनिया में वॉर ना हो और किस तरीके से दुनिया में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी को मेंटेन किया जाए। वही NATO को बनाने के पीछे का जो मकसद था वो सिर्फ और सिर्फ यूरोपियन इंटरेस्ट को साधने का था। बहुत हद तक हम ये भी कह सकते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज अपने मतलब को साधने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं और वो किसी भी प्रोपेगेंडा का इस्तेमाल कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद, अपने मतलब को साधने के लिए। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझेंगे कि किस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज का जो हिपोक्रेसी है उसके कारण पूरे दुनिया भर में वायलेंस होता रहता है। वैसे तो NATO या इसके जैसे कोई भी टॉपिक होते हैं वो काफी बड़े होते हैं, तो किसी भी वीडियो में सारे एस्पेक्ट्स को इंक्लूड कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। इस वीडियो में हम कुछ NATO के बारे में और जानेंगे कि, कि क्यों इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये एक फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये एक लेटेस्ट आर्टिकल है जहां पे बताया जा रहा है कि किस तरीके से NATO कंट्रीज के जो मेंबर्स हैं वो फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन नहीं करते हैं। NATO के जो मेंबर्स हैं वो ये डिसाइड करते हैं कि उन सभी को 2% ऑफ देयर जीडीपी कंट्रीब्यूट करना है। कहने का मतलब है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी संस्था हो, कोई भी इंस्टीट्यूशन हो, उसको चलाने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए कुछ एक बेसिक खर्चे होते हैं। तो वैसे ही कुछ NATO के साथ में भी है। NATO का जो सबसे पावरफुल मेंबर है वो यूएस है, इसलिए बहुत हद तक जो जिम्मेदारी बनता है वो यूएस का बन जाता है। एज अ रिजल्ट कुछ छोटे मोटे ऐसे देश हैं जो अपने आप को बहुत ही अच्छे तरीके से NATO का मेंबर बना के कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहे हैं और हम कह सकते हैं कि वो बहुत हद तक फ्री का प्रोटेक्शन एंजॉय कर रहे हैं। फिलहाल NATO में 32 कंट्रीज हैं। जो लेटेस्ट कंट्री NATO को ज्वाइन किया है वो है स्वीडन, और वो 2024 में किया, यानी कि इसी साल वो ज्वाइन किया है। और अगर हम बात करें इसके फाउंडिंग कंट्रीज का तो वो है यूएस, यूके, फ्रांस, डेनमार्क। और इन सभी देशों में एक चीज जो कॉमन है वो ये है कि ये सारे देश किसी ना किसी फॉर्म का डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं। और अगर आप NATO का वेबसाइट जाके पढ़ेंगे तो वेबसाइट भी कुछ ऐसा ही क्लेम करता है कि यूरोपियन कंट्रीज के बीच में जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज है उसको बढ़ाने की बातें करता है NATO, या उसका ऑब्जेक्टिव है डेमोक्रेटिक वैल्यूज को प्रमोट करना। ये आर्टिकल बाकायदा NATO के वेबसाइट से ही लिया गया है, जहां पे NATO के फॉर्मेशन के पीछे बेसिकली तीन रीजंस बताए जा रहे हैं। सबसे पहला तो सोवियत का एक्सपेंशन, दूसरा जिस तरीके से फ्रांस या कह ले जर्मनी बढ़ चढ़कर हाइपर नेशनलिज्म का इस्तेमाल करता है और अपने आप को मजबूत करता है, तो ये भी एक वजह था कि किस तरीके से जो नेशनलिस्ट या नेशन के नाम पे जो मिलिट्री का फॉर्मेशन होता है उसे रोका जाए। उसके बाद जो तीसरा रीजन बताया जाता है वो ये है कि जो यूरोपियन कंट्रीज है उनको साथ लाया जाए। साथ आने का ही मतलब होता है कि आप उसको मजबूत करना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं यूनाइटेड नेशन का फॉर्मेशन के पीछे का जो ऑब्जेक्टिव है वो है लगभग दुनिया को साथ लेके चलने का। वही NATO का फॉर्मेशन के पीछे का वजह है यूरोपियन इंटीग्रेशन का। तो यही सबसे बड़ा यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। और 1945 में यूएन को बनाया गया था और 1949 में NATO को बनाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि जो ग्रुपिज्म का शुरुआत था वो 1949 से ही हो जाता है। अब इसी चीज को आप सोचिए USSR के पॉइंट ऑफ व्यू से या वैसे देश के पॉइंट ऑफ व्यू से जिनका रिलेशन वेस्टर्न कंट्रीज के साथ अच्छा नहीं था। अगर वेस्टर्न कंट्रीज साथ आते हैं तो जो नॉन वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो भी कहीं ना कहीं एक ग्रुपिज्म को क्रिएट करेंगे और एज अ रिजल्ट हम कह सकते हैं कि जो टेंशन है वो डेफिनेटली आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा। फ्रांस हो गया, स्पेन हो गया, यूके हो गया, सबसे पहले तो ये सब देश अपने कॉलोनीज बनाते हैं, किसी भी तरीके से दूसरे के देश में फूट डाल के उनको कमजोर करते हैं, उनका कल्चर को खराब बोलते हैं और फिर वहां का जो प्रॉपर्टी है, वेल्थ है, उसको अपने देश में जाके इन्वेस्ट करते हैं और अपने देश को मजबूत बनाते हैं। जब वो उनका देश मजबूत बन जाता है तो फिर पूरे दुनिया भर में अपने जो नियम कानून है उसको वो इम्प्लीमेंट करते हैं। लगभग 60 कंट्रीज का फॉर्मेशन होता है डायरेक्टली आपके जब ब्रिटिश राज खत्म होता है। लेकिन अगर आप फ्रांस या यूके को ये कहते हैं कि आप लोगों ने काफी स्लेवरी को प्रमोट किया है या आप लोगों के टाइम में जो जो आपके कॉलोनीज थे उनके ऊपर काफी अत्याचार किया गया है, तो ये लोग कभी भी उस चीज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे और बोलेंगे अपने डिफेंड में कि ये उस टाइम का कल्चर था। आज भी भारत का बहुत सारा जो प्रॉपर्टी है, एंटीक्स है, वो कहीं ना कहीं यूके के म्यूजियम में है, लंदन म्यूजियम में है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज उसके बारे में बात नहीं करते हैं। या यूं कह ले कि जो ब्रिटिश राज था और उसके टाइम पे जो एट्रोसिटीज हुए थे उसके बारे में हम बात नहीं करते हैं, लेकिन ठीक हम उसके पहले बात करते हैं, यानी कि मुगल काल या उसके पहले के बारे में हम बात करते हैं। खैर ये ऑल टुगेदर एक डिफरेंट टॉपिक है, लेकिन सोचिएगा कि आखिर में कोई भी पॉलिटिशियन या कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज ब्रिटिशर्स के द्वारा जो एट्रोसिटीज किए गए थे भारत में उसके बारे में हम बात क्यों नहीं करते हैं। इसका एक जो सिंपल वजह समझ में आएगा वो, वो ये आएगा कि सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक की राजनीति। ये भी NATO के ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया आर्टिकल का एक स्क्रीनशॉट है जहां पे ये बताया जा रहा है कि NATO एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है। जब आप ये कहते हैं कि NATO एक पॉलिटिकल और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है तो कहीं ना कहीं आप सारे एस्पेक्ट्स को इसमें इंक्लूड कर ही लेते हैं। जहां पे ऑफिशियली NATO ये कहता है कि NATO का काम है डेमोक्रेटिक वैल्यूज को प्रमोट करना और डिफेंस और सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज को सॉल्व करना और आपस में एक अच्छा रिलेशन को बिल्ड करना। साथ में NATO ये भी कहता है कि आर्टिकल 5 के हिसाब से अगर NATO के किसी भी देश के ऊपर अटैक होता है तो उस अटैक को कलेक्टिव अटैक माना जाएगा और जितने भी जो NATO के मेंबर कंट्रीज हैं वो सभी कोई मिलके जिस देश ने अटैक किया है उसके ऊपर ये लोग अटैक करेंगे। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि एक बहुत ही सॉलिड तरीके से ग्रुपिज्म को क्रिएट किया गया था और ये बताया गया था कि कम्युनिज्म या कम्युनिस्ट पार्टीज या जो देश होते हैं वो खराब होते हैं। कहने का मतलब है कि कोई भी आइडियोलॉजी इतना बुरा नहीं होता है, चाहे आप कैपिटलिस्ट अप्रोच की बात करें, चाहे आप कम्युनिस्ट अप्रोच की बात करें, चाहे आप किसी भी फॉर्म का जो आइडिया या आइडियोलॉजी है वो समय के साथ ऊपर नीचे होता रहता है और कोई भी इतना खराब नहीं होता है। ये एक रिसर्च पेपर का मैंने स्क्रीनशॉट लिया है जहां पे बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है कि NATO को बनाने के पीछे का जो ऑब्जेक्टिव था वो कहीं ना कहीं USSR से काउंटर करना था, लेकिन USSR का डिसइंटीग्रेशन हो जाता है 1991 में। तो हम कह सकते हैं बहुत हद तक कि NATO का जो पर्पस था, ऑब्जेक्टिव था, वो 1991 में खत्म हो जाता है। लेकिन उसके बाद भी NATO को कंटिन्यू किया गया और इसमें कॉन्टिन्यूअसली इसके मेंबर्स को समय दर समय बढ़ाता गया। जैसा कि मैंने बताया कि NATO के फॉर्मेशन के पीछे सिर्फ और सिर्फ वेस्टर्न कंट्रीज या कुछ सेलेक्टेड कंट्रीज का जो ऑब्जेक्टिव था उसे साधना था। वहीं दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन का जो ऑब्जेक्टिव था वो एटलीस्ट ये कह रहा था कि वो पूरे दुनिया को साथ लेके चलने का कोशिश कर रहा है। और इस रिसर्च पेपर के हिसाब से NATO साफ साफ जो यूनाइटेड नेशन का जो ऑब्जेक्टिव था, उसका जो क्रेडिबिलिटी था, उसको कहीं ना कहीं ये चैलेंज करता है और उसको डिफीट करता है। जैसा कि अभी हम देख सकते हैं कि ईरान हो गया, चाइना हो गया, रशिया हो गया, ये लोग एक अपना ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यूएस और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर उन सभी देशों के ऊपर सैंक्शंस लगा रहे हैं जिनका रिलेशन उनके साथ अच्छा नहीं है। तो जब आप सैंक्शंस को टू मच इस्तेमाल कर लेंगे उसका, तो आप बाय डिफॉल्ट बहुत सारे ग्रुप्स या बहुत सारे वैसे कंट्रीज को आप साथ लेके आ जाते हैं जिनका रिलेशन आपके साथ अच्छा नहीं है। और यूक्रेन और रशिया के वॉर होने के पीछे बहुत बड़ा जो रीजन था वो ये था कि यूक्रेन काफी इच्छुक था NATO को ज्वाइन करने के लिए। और हम बहुत हद तक ये कह सकते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज और रशिया के बीच में Ukraine as an buffer country काम कर रहा था। जैसे कि अभी ज़ेलेंस्की के बारे में कहा जाता है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज के काफी फेवरेट हैं, वैसे 2013 तक यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट थे वो प्रो रशिया थे। तो अगर रशिया यहाँ पे गुनहगार है या वो कुछ गलत कर रहा है तो अभी जो वेस्टर्न कंट्रीज कर रहे हैं वो भी कुछ सही नहीं कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो यूनाइटेड नेशंस पांच इसके परमानेंट मेंबर हैं। एक तो है यूएस, यूके, फ्रांस, चाइना और रशिया। वहीं अगर हम NATO में बात करें तो NATO में यूएस, यूके और फ्रांस आ जाता है। इसीलिए कितने बार आप लोगों ने भी ये देखा होगा कि यूएस, यूके और फ्रांस का जो वीटो होता है वो लगभग लगभग एक ही मुद्दे को वो फॉलो करता है और चाइना और रशिया ये दो देश एक ही मुद्दे को फॉलो करते हैं। उसके बाद बढ़ चढ़कर ये पूरा दुनिया मान बैठा है कि यूनाइटेड नेशंस में जल्द से जल्द रिफॉर्म करना जरूरी है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल्स में बहुत सारे ऐसे मुद्दे लाए गए हैं जिसको कि देश सही या गलत के हिसाब से उस पर वीटो नहीं लगाएं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपना इंटरेस्ट या अपना वर्चस्व जमाने के लिए उसके ऊपर वीटो लगाएं, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल हम देख सकते हैं इसराइल और हमास के बीच में जिस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ और उसके बाद यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सीज फायर के ऊपर प्रपोजल लाया गया। किस तरीके से यूएसए अपना वीटो लगा के उस प्रपोजल को डिफीट कर देता है। और बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि यही चारों पांच देश ऐसे हैं जो दुनिया को बढ़ चढ़कर वेपन्स भी बेचते हैं। चाइना भी बहुत हद तक इसकी इकॉनमी डिपेंडेंट है डिफेंस एक्सपोर्ट पे, यूएस के बारे में कहने की जरूरत है नहीं, फ्रांस से भारत राफेल खरीदता है, रशिया के ऊपर हमारा डिफेंस डिपेंडेंट है ही। तो कहने का मतलब है कि ये सारे देश बढ़ चढ़कर आपको हथियार भी बेचते हैं, फिर किसी न किसी ग्रुप का ये मेंबर होते हैं और वहां पे भी इनको बहुत इंपॉर्टेंट सीट दिया गया है जहां से वो बैठ के ये कहते हैं कि पूरे दुनिया में शांति होना चाहिए। तो एक तरफ से ये आपको बॉम्ब भी दे रहे हैं, दूसरी तरफ से ये आपको कह भी रहे हैं कि आपको वॉर नहीं करना है। उसके बाद बहुत सारे एग्जाम्पल्स में से एक एग्जाम्पल है अफगानिस्तान में जिस तरीके से 2001 से लेकर 2021 तक नेटो मेंबर्स गए थे, वहां पे देश को तबाह बर्बाद कर दिया गया था और इनका कहना था कि अल कायदा और ओसामा बिन लादेन को ये पकड़ेंगे और इनका जो वॉर है वो वॉर अगेंस्ट टेररिज्म है। कहने की जरूरत नहीं है कि चाहे ओसामा बिन लादेन हो गया या अल कायदा हो गया, इस टाइप के ग्रुप्स को बनाने के पीछे यूएस, पाकिस्तान इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अगर आज पाकिस्तान एक फेल्ड नेशन है तो उसके पीछे का वजह भी पाकिस्तान है कि वो किस तरीके से एक्सट्रीमिज्म, फंडामेंटलिज्म और रिलीजन का इस्तेमाल किया है। और हम कह सकते हैं कि वहाँ के जो लोकल पॉपुलेशन है उनके पास ऑलमोस्ट सेम केपेबल के वेपन्स होते हैं जो उनके मिलिट्री के पास में है। तो जब किसी भी देश का जनता के पास वही हथियार रहेगा जो वहाँ के पुलिस का रहेगा, तो उस जगह पे कभी भी शांति नहीं लाया जा सकता है। और उसके बाद कभी भी कोई खास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के ऊपर काम नहीं किया गया पाकिस्तान में, क्योंकि उनके पास कभी भी कोई स्टेबल गवर्नमेंट रही नहीं। उसके बाद जिस तरीके से 2021 में नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान से निकलते हैं और निकलते ही तालिबान दोबारा वहां पे शासन करना शुरू कर देता है। तो कहने का मतलब है कि 2001 से लेकर 2021 तक यूएस या नेटो फोर्सेस वहां पे रहे, बहुत सारे जो इनोसेंट लोग लोग थे उनकी जान गई, बहुत सारे वैसे अफगानिस्तान के लोग थे जो नेटो के लिए या तो कह ले कि जो यूएस के लिए काम कर रहे थे, नेटो कंट्रीज उन सभी लोगों को अफगानिस्तान में ही छोड़ के आ गए और बहुत हद तक पॉसिबिलिटी ये बनता है कि उन सभी लोगों को तालिबान के द्वारा मार दिया गया। तो ऐसे हमारे पास बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जिसको कि अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कुछ वेस्टर्न कंट्रीज अपने मतलब को साधने के लिए दुनिया भर को हथियार देते हैं, उसके बाद जब डिस्ट्रक्शंस हो जाते हैं तो फिर कहते हैं कि हमें दुनिया में पीस एंड प्रोस्पेरिटी को लाना है और इसके लिए हमें कुछ ग्रुप्स का फॉर्मेशन करना है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.